नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे चैनल फर्स्ट इन्वेस्टमेंट पे। मैं हूं आपका मेंटोर shivansh bhasin. दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि कल निफ्टी बैंक निफ्टी का सेटअप क्या रह सकता है एंड कौन से स्टॉक्स बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। आज की मार्केट पे भी हम लोगों ने देखा, अगर मैं निफ्टी के सबसे पहले बात करता हूं तो लगातार फाइव डेज की सेलिंग के बाद आज हम लोगों ने एक इनसाइड कैंडल देखी है। सो इनसाइड कैंडल का मतलब यही है कि इस लेवल पे ये पॉज कर सकता है, बट अगर ब्रेकडाउन आता तो एक शार्प ब्रेकडाउन भी हमें देखने को मिल सकता है। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी कंटिन्यूसली सिक्स डेज तक उन्होंने अपने लेवल्स को ब्रेक करा है और आज भी क्लोजिंग हमें लोअर साइड में ही देखने को मिली है। सो, किस तरीके से ट्रेड करना है, क्या बैंक बैंक निफ्टी में देखिए शॉर्टिंग अपॉर्चुनिटी तो हमें इनिशिएट करनी है, बट किस लेवल पे करें, क्या लेवल होना चाहिए, वो लेवल हम आप लोगों को बताएंगे एंड फाइव स्टॉक्स की तरफ भी बढ़ते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात मैं और आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा गाइज, हमारा जो क्लास चल रही है, जो मेरी थ्री मंथ्स की मेंटरशिप प्रोग्राम है, उस पर हम लोग guys one to one session एक दूसरे के साथ लेते हैं जिनके भी डाउट्स होते हैं। तो उसमें से आज हम लोगों ने एक वन टू वन सेशन लिया था एंड उनके कुछ डाउट्स थे फिबोनाची एक्सटेंशन से related, swing trading, intraday trading से रिलेटेड, उनका खुद का trading सेटअप किस तरीके से हमें रखना चाहिए, या अगर हम लोग फुल टाइम ट्रेडर हैं या अगर हम लोग शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं तो हमें किस तरीके से काम करना चाहिए। तो वो सारी चीज़ें मैंने आप लोगों को वीडियो में बताई होंगी, तो वीडियो वो आज आ जाएगी या फिर मैं कल सुबह अपलोड कर दूंगा। उस डेफिनेटली वीडियो को देखेगा एंड आप लोगों को कुछ समझ में ज़रूर आएगा। कोई डाउट्स आते हैं तो आप लोग हमसे पूछ सकते हैं एंड मैं आप लोगों का रिप्लाई करने की कोशिश डेफिनेटली करूंगा। तो मैं मिलता हूं आप लोगों से वीडियो में एंड तब तक के लिए बाय बाय। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एंड देखते हैं कौन से स्टॉक्स कल बढ़िया परफॉर्म कर सकते हैं। तो सबसे पहले बात करना चाहूँगा टीसीएस की, सॉरी टाटा स्टील की। टाटा स्टील पे आप लोग बाय जा सकते हैं। जिस तरीके से मैं देख रहा हूँ प्राइस पे आप देख सकते हैं एक डिमांड जोन हमें देखने को मिल रहा था एंड डिमांड जोन से एक बहुत बढ़िया रिकवरी देखने को मिली। उसके बाद थोड़ा सा पॉज लिया एंड एक क्लियर ब्रेकआउट हमें देखने को मिला। सो, यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं कि एक कप एंड हैंडल का हमें ब्रेकआउट देखने को मिल रहा है एंड आई थिंक कि यहाँ से एक अच्छी मूवमेंट ये दे सकता है। जो इस पर्टिकुलर स्टॉक का क्लोजिंग प्राइस है वो है सेवन ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का और आई थिंक ये एक अच्छे टारगेट्स तक भी जा सकता है। तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को डेफिनेटली वॉच करके रखिएगा। बढ़ते हैं आर नेक्स्ट स्टॉक की तरफ। Next stock is Natco pharma. Natco pharma मैंने आज खुद बाय करा है for a swing trading and कोई भी डिप मिलती है मैं इसमें और बाइंग अपॉर्चुनिटी इनिशिएट करूंगा। सबसे पहले अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ, सी एक इस लेवल से हम लोगों ने एक अप मूव आते हुए देखी थी और ये हमारा टॉप था, ठीक है। सो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स वो इंक्रीज करा था। उसके बाद हम लोगों ने क्या देखा था कि फॉल आया, ये जो लेवल है दैट इज द 38.6% का रिट्रेसमेंट लेवल, एग्जैक्ट इस लेवल से ये बाउंस कर रहा है। प्लस हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि मल्टीपल सपोर्ट्स हमें यहाँ पर देखने को मिले हैं। सो, यहाँ पर एक अच्छा लेवल है इस पर्टिकुलर स्टॉक को बाय करने के लिए और डेफिनेटली मैं इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो भी ले आऊँगा, तो इस पर्टिकुलर स्टॉक को आप वॉच करके चल सकते हैं।
आप देख सकते हैं एक विक बनी, रिजेक्शन मिला, रिजेक्शन से स्टॉक ऊपर गया। अगले दिन मार्केट जो सबसे ज़्यादा गिरी थी, हम लोगों ने देखा था कि थोड़ा सा फॉल आया, बट आज के दिन पूरा रिकवर कर गया। इस स्टॉक को डेफिनेटली वॉच करके चल सकते हैं एंड आई थिंक ये एक अच्छा रिटर्न दे सकता है। 820 की क्लोजिंग है इसकी और ये अच्छा खासा ऊपर जा सकता है। इस पर्टिकुलर स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर जरूर ऐड करेगा। चलिए I move to our next stock that is Kirloskar. इस पर्टिकुलर स्टॉक के बारे में अगर हम लोग बात करें तो ऑलरेडी इस पे मैं एक स्टॉक ये आप लोगों को बता चुका था कि इस पे एक फ्लैग पैटर्न बना था, आप वीडियोस जाके देख सकते हैं। ये देखिएगा एक फ्लैग पैटर्न बना था, it gave a retest. यहाँ पर हम लोगों ने बाइंग अपॉर्चुनिटी इनिशिएट करी थी और बहुत बढ़िया टारगेट्स मिले थे। उसके बाद अगर आप देखेंगे ये पर्टिकुलर स्टॉक करके आ रहा है तो लेट मी शो यू, ये स्टॉक ऊपर गया, it gave a retracement, again it moved up, again it gave a retracement. ठीक है, अब यहाँ से ये डेफिनेटली दोबारा ऊपर भी जा सकता है। सो, ये एक अप ट्रेंड में है, it's continuously making higher highs and higher lows. यहाँ पर एक बाय करने का सेटअप है एंड आई थिंक ये एक अच्छे टारगेट्स दिखा सकता है। इस स्टॉक को डेफिनेटली वॉच लिस्ट के अंदर अपने पुट रखिएगा और आई थिंक ये एक अच्छे प्रॉफिट्स दे पाएगा। करंट प्राइस जो इसका है दैट इज 161 रुपीज किर्लोस्कर। अगर आप लोगों को गाइज नाम समझने में दिक्कत होती है तो मैं डिस्क्रिप्शन पे नाम डाल देता हूं, तो उसके थ्रू आप हेल्प कर सकते हैं अपने आप की। ठीक है, our next stock is Asiana Housing. Just wait a second, I think spelling mistake है। यस, एशियाना हाउसिंग पे भी आप क्लियरली देख सकते हैं एक रेंज के अंदर मल्टीपल टाइम कंसोलिडेट कर चुका है एंड आई थिंक कि अगर यहाँ से ब्रेकआउट कल देता है, जो कि उम्मीद लग रही है कि ब्रेकआउट दे सकता है, तो हम लोगों को अच्छे लेवल्स देखने को मिल सकते हैं। जो इसका करंट प्राइस है दैट इज 114 और मुझे लगता है कि एक अच्छे टारगेट्स तक रीच कर सकता है। इस स्टॉक को डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रखेगा। चलिए आज लास्ट स्टॉक जो है वो है सेल। सेल की तरफ बढ़ते हैं और सेल पे अगर आप लोगों को क्लियर दिख रहा होगा एक कंटिन्यूअस अप ट्रेंड हमें देखने को मिला स्टॉक के अंदर। उसके बाद क्या करा, वो एग्जैक्ट यहां से फॉल करा and it gave a 50% retracement. 50% retracement देने के बाद वो स्टॉक क्या कर रहा है, ऊपर गया, नीचे आया, अपने प्रीवियस लो को ब्रेक नहीं करा एंड दोबारा ऊपर चला गया और अपने प्रीवियस हाई को ब्रेक कर गया। So right now it's continuously making higher highs and higher lows और एक राइट टाइम है इसे बाय करने का and on a dip as well. इस स्टॉक को भी डेफिनेटली अपनी वॉच लिस्ट के अंदर रखेगा। इसका जो करंट प्राइस है दैट इज 70.55 रुपीज का। तो चलिए अब बढ़ते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी की तरफ एंड चेक करते हैं कि उस पर क्या हो रहा है। तो निफ्टी पे आप लोगों को क्लियर दिख जाएगा, सी निफ्टी पे आप लोगों को क्लियरली दिख रहा है एक कंटिन्यूअस 5 दिन की फॉल के बाद एक इनसाइड कैंडल बनी है। सो अगर इस लेवल का ब्रेकडाउन हमें देखने को मिलता है तो यहाँ पर एक अच्छी सेलिंग प्रेशर हमें देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो मैं थोड़ा सा और जूम कर देता हूं। अगर ये नीचे वाली लाइन ब्रेक होती है दैट इज 630 का, तो वहां पर हम लोगों को एक अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है। Why I am saying this, एक तो सबसे पहले आप देख सकते हैं स्ट्रॉन्ग कैंडल का हाई जो सॉरी जो लो था और जो क्लोजिंग प्राइस था एग्जैक्ट मैच करा मैंने। उसके बाद आप देख सकते हैं अगर मैं एक ये जोन बनाता हूँ, देखिएगा यहाँ पर मल्टीपल टाइम हमें रेजिस्टेंस देखने को मिला और अगर ये ब्रेक करता है तो कंटिन्यूस डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है। तो वेट करेगा, अगर हॉल्ट करके अगले दिन ऊपर खुलता है, कल ऊपर क्लोजिंग देता है तो हम लोग बाय साइड के बारे में सोचेंगे, बट अभी कोई बाय साइड में अपॉर्चुनिटी नहीं है, सेल साइड में है बिलो 14,630। बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी तो ऑलरेडी वीक है, ठीक है। बैंक निफ्टी पे आप क्लियर देख सकते हैं कि ये लेवल था जो कि एक सपोर्ट का काम कर सकता था। कल के दिन हम लोगों ने इसके नीचे क्लोजिंग देखी, आज हो सकता था कि इसके ऊपर क्लोज कर देता, बट आज के दिन भी हम लोगों ने एक नया लो बनते हुए देखने को मिला है। सो, अब मुझे लगता है कि एक डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो सकता है, बट अगर कल एक गैप अप ओपन होता है अराउंड 35,500 400 के आसपास तक का, तो वहां पर आप लोग एक सेलिंग प्रेशर इनिशिएट कर सकते हैं और I think वहां पर आप लोगों को अच्छे टारगेट्स मिल सकते हैं। सो बाय के लिए बिल्कुल भी मत जाइएगा। अगर जब भी 35,500 के आसपास आता है और कोई भी रिवर्सल कैंडल आपको दिखती है, you can go for a short in Bank Nifty as well, ठीक है। तो चलिए यहाँ तक की थी हमारी आज की एनालिसिस एंड I hope आप लोगों को समझ में आया होगा। क्लियर एनालिसिस के साथ मैंने आप लोगों को पढ़ाया होगा। यहाँ पे एक वीडियो में और जैसा मैंने आप लोगों को बताया था वो वीडियो मैं कल लेकर आऊँगा या फिर मैं आज रात तक अपलोड कर दूंगा, उसको भी आप डेफिनेटली वॉच कर सकते हैं। प्लस हमें Instagram पे फॉलो करना मत भूलेगा, मैं डेली बेसिस पे वहाँ पर टू स्टॉक्स अपलोड करता हूँ एंड वहाँ पर आप लोगों को बहुत हेल्प मिल जाएगी। तो चलिए मैं एंड करता हूँ इस वीडियो को। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलेगा। Let's aim for one lakh subscribers की मेरा सिल्वर प्ले बटन आ जाए, ठीक है। इतनी मेहनत कर रहा हूँ, दो साल हो गए हैं, तो सिल्वर प्ले बटन तो अब आप लोग ही मेहनत करवा के लेकर आ सकते हैं। तो चलिए एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो पे। मैं shivansh bhasin साइनिंग ऑफ।